नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हो। दोस्तों, इस हाथ के विषय में आज महत्वपूर्ण चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम बता दूं, ये एक फीमेल हैंड है और यहाँ पर सर्वप्रथम इनके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालिसिस कर आपके सामने व्यक्त करूँगा। तो सर्वप्रथम फिंगर की लेंथ के विषय में चर्चा करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इनके पर्सनैलिटी के बारे में पता करते हैं, देन उसका बाद जो है अनदर रिजल्ट पर आते हैं। तो सर्वप्रथम आप एक दे, देख पाएंगे कि फिंगर की जो लेंथ है हाथ के कंपैरिजन में ना ज़्यादा शॉर्ट है ना, ना ज़्यादा लॉन्ग है, नॉर्मल है। तब भी ऐसे लोगों में अच्छी खासी एनालिटिकल पर्सनैलिटी पाई जाती है, यानी कोई भी डिसीजन लेने से पहले या फ्यूचर में नया प्लान बनाने से पहले अच्छे से एनालाइज करते हैं, हर बात की जानकारी बारीक परख रखते हैं और उत्सुकता जो है ऐसे लोगों में बहुत अच्छी पाई जाती है जिनका जो फिंगर का साइज़ है वो हाथ के कंपेरिजन में जब नॉर्मल निकल जाए तो ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा। तो ऐसे लोगों को तकरीबन हर फील्ड में जो है एक जो होती है जिज्ञासा वो बहुत ज़्यादा होती है और ऐसे लोगों के काम जो है ज़्यादातर रुकते नहीं, बनते ही रहते हैं। मतलब ये है कि साम दाम दंड भेद जो भी करके ऐसे लोग अपना काम निकलवाते हैं, ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होता है। जहाँ तक स्ट्रेंथ देखें फिंगर की तो आप फेलेंजेस भी देख पाएंगे तो अच्छा है। स्टेमिना ऐसे लोगों में अच्छा ही अच्छा पाया जाता है, यानी कोई भी ऐसे लोग जब डिसीज़न लेते हैं या जो ठानते हैं वो तकरीबन पूरा करके ही मानते हैं। फिंगर के ऊपर आप देख पाएंगे कि थोड़ा जो है नुकीलापन आ रहा है, तो ऐसे लोग दूसरों को बहुत जल्दी जज या फिर उनके बातों से, उनके व्यवहार से उनको परख लेने वाले होते हैं कि व्यक्ति कैसा है। तो ऐसे लोगों को व्यक्तियों की समझ जो है अच्छी पाई जाती है। लिटिल फिंगर की लेंथ भी जो है तकरीबन थोड़ी सी जो है शॉर्ट रह गई है, थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक नहीं पहुंची है, जिसके कारण कम्युनिकेशन स्किल में थोड़ी जो है वीकनेस पाई जाती है, हिचकिचाहट, घबराहट सी दिक्कत परेशानी रह जाती है। हल्का सा गैप भी मेंटेन हो रहा है, तो एक जो सोचने और विचारने में है ऐसे लोगों को इंडिपेंडेंसी चाहिए होती है, ये किसी के दबाव में नहीं रहते। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि फर्स्ट फिंगर की लेंथ ज़्यादा है थर्ड फिंगर के कंपैरिजन में। तो फर्स्ट फिंगर कौन सी होती है हमारी? गुरु की। तो ऐसे लोगों में जो है गुरु की क्वालिटीज़ अच्छी पाई जाती है, यानी लीडरशिप क्वालिटी, टीचिंग क्वालिटी और एम्बिशियस भी ऐसे लोग बहुत होते हैं। इनकी इच्छा मनोकामना जीवन में बहुत अच्छी होती है, मतलब जो ड्रीम भी होते हैं हाई फाई क्लास के होते हैं। दूसरी बात यह है कि लीडरशिप, टीचिंग क्वालिटी, यानी ये दूसरों को बहुत अच्छे से इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, उनसे काम निकलवा सकते हैं। इसीलिए फिंगर के साइज से भी वही दिख रहा था कि ऐसे लोग काम निकलवाने में माहिर होते हैं। तो इन सब फील्ड में जो है प्रोग्रेस मिलने के चांसेस बहुत ब्राइट होते हैं ऐसे लोगों में। और फिंगर के ऊपर आप देख पाएंगे कि हल्की हल्की सीधी खड़ी रेखा भी है जो फ्रेंडली नेचर और अप्रोच को भी शो करता है। व्यक्ति हर माहौल में बड़े आसानी से ढल जाने वाला होता है, ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होती। आते हैं पाम के साइज़ में, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो पाम का साइज़ है वो यहाँ पर इस प्रकार से है।
बेसिकली ये स्क्वेरिश हैंड में ही कंसिडर होता है। ये व्यक्ति को बहुत मेहनती स्वभाव का बताता है कि व्यक्ति बहुत मेहनती रहता है, मेहनत से हिचकिचाने, घबराने, डरने वाले नहीं होते और अपने मेहनत वो खुद के बलबूते पर और खुद के दम पर बहुत आगे बढ़ने वाले होते हैं। इच्छा मनोकामना ऐसे लोगों की पूरी होती है, भाग्य साथ ना दे या दे, लेकिन इनका मेहनत जो है ज़रूर रंग लेकर के आता है। तो ऐसे जो पाँव वाले व्यक्ति होते हैं, ऐसे लोगों में यही है कि इनको कभी किसी के सामने झुकना नहीं पड़ता है जीवन में, या किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता। ऊपर वाला इनको खुद ही इस काबिल बना देता है कि ये सक्षम रहे हर चीज़ से, धन दौलत और बाकी इज्जत मान सम्मान हर चीज़ से कुल मिला के। अंगूठी की लेंथ जो है थोड़ी सी जो है शॉर्ट है, जो फर्स्ट यहाँ पर इनका पर्व है, जो सेकंड पर्व है, दोनों तकरीबन इक्वल साइज़ के हैं। तो इच्छा शक्ति के साथ साथ जो एक लोगों के बात काटने का एक जो कुल मिला के जो गुण होता है कि जैसे किसी भी व्यक्ति ने जो भी कुछ बोला उसकी बात को काट सके, उससे जो है वाद विवाद कर सके, तो ऐसे लोगों में वो काबिलियत जो है अच्छी पाई जाती है। साथ ही साथ एक प्रॉपर जो है यव का चिन्ह भी यहाँ पर बन रहा है, जो बहुत अत्यंत शुभ होता है। व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा ही शार्प माइंडेड हो जाता है, बहुत ज़्यादा ही इंटेलिजेंट होते हैं ऐसे लोग। ऐसे लोग अगर स्टडी के फील्ड में कंटिन्यू रह जाएँ तो बहुत अच्छी ऐसे लोगों को सक्सेस मिलने का या फिर करियर में बहुत अच्छे चांसेस बनते हैं सक्सेस मिलने के। दूसरी बात यह है कि सिक्स्थ सेंस भी ऐसे लोगों की अच्छी होती है। भविष्य में होने वाली घटनाओं का पहले ही आकलन व अनुमान ऐसे लोग लगाने में सक्षम होते हैं। तीसरी बात यह है कि मनी भी ऐसे लोगों के पास अच्छा खासा पाया जाता है। लाइफ जो है स्मूथली होता है, थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स जरूर रहते हैं, परंतु ज़्यादा कष्ट दूसरों के कंपैरिजन में ऐसे लोगों को नहीं मिलता। परंतु आते हैं इनके पाम में कि यहाँ पर हमको क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो सर्वप्रथम यहाँ पर पर्वतों से मैं जो है स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो गुरु पर्वत है इनका, ये जो है शुभ है, अच्छा स्पेस भी ले रहा हुआ है और उभरा हुआ भी है, जिसके कारण व्यक्ति का जो दाम्पत्य जीवन होता है यानी जो मैरिड लाइफ होता है वो सक्सेसफुल साबित होता है। ये ज़रूरी नहीं है कि अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो, परंतु मैरिज के बाद का जो टाइम है बहुत अच्छा ऐसे लोगों का बीतता है। और जितनी ये रेखाएं इस प्रकार से आड़ी हैं ये बहुत शुभ होती है। एक से ज़्यादा सोर्स से अर्निंग के साधन ऐसे लोगों को जीवन में ज़रूर मिलते हैं। इसमें एज कभी डिसाइड नहीं होता, ये जब चाहें तब अपना करियर शुरू कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के माध्यमों से इनकम जो है जनरेट कर सकते हैं जब ये चाहें। लेकिन ये जो है शुभ चिन्ह है, व्यक्ति में धार्मिकता भी अच्छी आती है। जो भी इनका धर्म कास्ट रिलीजन है इसके प्रति मान सम्मान व आदान प्रदान ज़्यादा रहने वाला रहेगा इनका। आते हैं शनि पर्वत के विषय में। तो शनि पर्वत जो है थोड़ा इनका हाथ में वीक है, क्योंकि पर्वत दबा हुआ है, जिसके कारण व्यक्ति की इच्छा मनोकामना पूरी होने में देरी होती है। वहीं थोड़ी जीवन में निराशा उदासीनता का सामना भी करना पड़ जाता है, क्योंकि ड्रीम जो है कभी कभार पूरे नहीं होते या होते भी हैं तो बहुत लेट से होते हैं।
रेखा यहाँ तक पहुँच रही है, जिसके कारण एक सेटिस्फेक्शन लेवल तो ज़रूर मिलेगा, परंतु थोड़ा जो है वेट करना पड़ेगा चीज़ों में, या जो टाइम पर है या जितना चाहते हैं उतना नहीं मिल पाएगा। इसके लिए आपको शनि के उपाय करने हैं, मैं बीज मंत्र दूँगा आपको, साथ ही साथ इसके उपाय बताऊँगा कि क्या करने रहेंगे। बहुत आपको जो है शुभ फलदायक ये जो है चीज़ साबित होगी। आपके हाथ में भाग्य रेखा का प्रारंभ हो रहा है चंद्र के क्षेत्र से, तो विदेश जाने के योग तो है ही, परंतु फॉरेन से कहीं ना कहीं कनेक्शन होने के चांसेस भी ब्राइट हैं। तो ये बेसिकली एक सक्सेस लाइन होती है, एक अपॉर्चुनिटी लाइन होती है, जो शो करती है कि मैरिज के बाद ऐसे लोगों का जीवन पूरा बदल जाता है, बहुत अच्छा सक्सेस, साथ ही साथ खुशनुमा ऐसे लोगों का ज़िंदगी जो है पाया जाता है। साथ ही साथ विदेशी भूमि और बाहरी लोगों के द्वारा आपको अत्यंत लाभ मिलेगा, सपोर्ट भी बाहरी लोगों के द्वारा खूब मिलने वाला रहेगा। फिर एक अनदर जो है लक लाइन जनरेट हुई है, इस प्रकार से यहाँ तक आई है, फिर एक अनदर स्टार्ट हुई है। तो देखा जाए तो प्रोफेशन में अगर आप चाहें तो प्रोफेशन में एंट्री करने का जो ये टाइम है, जैसे कि थर्टीज़ का एज आपका चल रहा है, थर्टी फाइव एज समथिंग में बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल रही है। थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स के आसपास में उस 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 करियर में आप जाइए, क्योंकि ये जो लाइन है ये सीधे पहुँच रही है आपके सैटर्न माउंट तक, जिसके कारण सैटर्न माउंट तक जितनी रेखाएँ पहुँचती हैं वो सब शो करती हैं सेटिस्फैक्शन लेवल को और स्टेबिलिटी को। तो उस जॉब के माध्यम से या उस करियर के माध्यम से आपको जो भी आपके ड्रीम है वो सब आप अचीव कर पाएंगे। वैसे सब कर भी लेंगे आप, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, परंतु उससे और ज़्यादा कर पाएंगे। एक जो सेटिस्फेक्शन है उससे बहुत मिलने वाला रहेगा। यहाँ पर हल्का सा जो है यहाँ पर गर्डल ऑफ वीनस जैसी आकृति बनते हुए देख, देख पा रहा हूँ मैं, कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे यहाँ पर प्रॉपरली नहीं बन पाया, थोड़ा सा गैप रह गया, तब भी ऐसे लोगों के पास इनकम जो मनी होता है अच्छा होता है, धन की कमी नहीं होती, पर्याप्त मात्रा में होता है। दूसरा ये है कि थोड़ा मूड स्विंग्स का ऐसे लोगों में प्रॉब्लम नॉर्मली पाया जाता है। मूड में कब चेंजेस हो जाए, कब रो रहे हैं, कब हंस रहे हैं, कब किसके साथ दुश्मनी मिल जाए या कब किसके साथ दोस्ती हो जाए, ये सब चीज़ पता लगा पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इस, इसी कारण से थोड़ा मूड स्विंग्स का प्रॉब्लम होता है, मूड का प्रॉपरली पता नहीं लगाया जा सकता। आते हैं सूर्य पर्वत के विषय में। तो सूर्य पर्वत पर एक साइन देखने को मिला जो बहुत शुभ है, वो है आपका स्क्वायर साइन, जो हृदय रेखा से कनेक्टेड है। तो हृदय रेखा से कनेक्टेड स्क्वायरिश साइन व्यक्ति के जीवन में खूब इज्जत मान सम्मान मिलता है, खासकर आपके नेचर के द्वारा। आप समाज में जाएंगे, लोगों के साथ रहेंगे, उठेंगे बैठेंगे, उनके नज़र में आएंगे, तो जो आपका बेसिकली जो नेचर रहेगा, जो आपका हृदय रहेगा, आपका जो मन रहेगा, उसके कारण जो है आपको खूब इज्जत सम्मान वगैरह प्यार जो है लोगों द्वारा, बाहरी लोगों के द्वारा मिलना तय है।
और आपको फेम पॉपुलैरिटी मिलने के चांसेस भी बहुत ब्राइट हैं। लेकिन थोड़ा लेटर एज में आकर के सैटर्न माउंट के बाद ये जो आपका सन माउंट है ये भी वीक है, जिसके कारण इसमें थोड़ी कमी या फिर देरी ज़रूर रहेगी। एक ट्रायंगल भी बन रहा है जिसके कारण इनकम सोर्स जो है व्यक्ति के जीवन में अच्छे होते हैं। ये भी धन का ही चिन्ह होता है। गवर्नमेंट के द्वारा कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलने के चांसेस या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ बनने के चांसेस ब्राइट होते हैं। तो ये जो है चिन्ह अच्छा देखने को मिला। थोड़ा पर्वत वीक है जिसके कारण रिजल्ट जो है इसके न्यूनतम साबित होंगे, कम देखने को मिलेंगे। एक से अत्यधिक रेखा थोड़ा जो है कंफ्यूजिंग माइंड की निशानी होती है, थोड़ा कंफ्यूजिंग नेचर जो है बन जाता है डिसीजन लेने में। परंतु देखा जाए तो यहाँ पर जो दो चिन्ह देखने को मिले, एक स्क्वायर और एक ट्रायंगल, तो ये जो है बहुत शुभ चिन्ह है। आपको कुछ भी हो जाए लेकिन अपने जीवन में बहुत अच्छा जो है आपको एक जो इज्जत सम्मान प्रतिष्ठा है वो बहुत बेहतरीन तरीके से मिलेगी। जहाँ जहाँ जाएंगे तकरीबन लोग जो है आपको अच्छे से जानने पहचानने वाले और साथ ही साथ एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आपका नाम लेने वाले रहेंगे। मरकरी माउंट की चर्चा करें तो मरकरी माउंट पे एक से अत्यधिक रेखा होना भी शुभ है। डीप नॉलेज की निशानी है। व्यक्ति किसी भी फील्ड में चल जाए, किसी भी जॉब या फिर करियर या फिर बिजनेस में चल जाए, डीप नॉलेज ऐसे लोगों को अच्छी मिलती है। सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा होता है, साथ ही साथ अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी भी पाई जाती है। यहाँ पर हृदय रेखा का जो है प्रारंभ बेसिकली हाथ से हो रहा है आपके गुरु पर्वत के क्षेत्र से, यहाँ पर इस प्रकार से और कुछ इस प्रकार से होते हुए यहाँ पर हल्का सा एक छोटा द्वीप है, इसके पहले भी है, उसको भी बताता हूँ। सर्वप्रथम नेचर के बारे में चर्चा किया जाए तो गुरु पर्वत से प्रारंभ होने वाली जो हृदय रेखा होती है यह व्यक्ति को बहुत ज़्यादा ही लॉयल व ईमानदार किस्म का बना देती है। व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा ही लॉयल रहता है, जिसके साथ भी रिलेशन रखता है अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट देते हैं, किसी को धोखा चाह करके भी नहीं दे पाते। बहुत ईमानदार और स्पष्ट वक्ता होते हैं और ज़्यादातर देखा गया है कि ऐसे लोग जो है न्यायप्रिय होते हैं, सही डिसीज़न लेने वाले होते हैं। किसी के साथ धोखाधड़ी या फिर आप कह सकते हैं कि भेदभाव जो है ऐसे लोग नहीं करते। अच्छी चिन्ह होती है, लेकिन एक रेखा जो है हल्का सा कनेक्टेड हो रहा है यहाँ पर इनके मंगल के क्षेत्र से, तो ये थोड़ा एग्रेशन ला देता है लाइफ में। एग्रेशन और इरिटेशन थोड़ा सा व्यक्ति को हो जाता है। ये थोड़ा मुझे प्रॉब्लम दिखा, बाकी तो कुछ है नहीं हृदय रेखा में। और प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर नीचे की तरफ जाती हुई रेखाएं जो हैं बहुत ज़्यादा है, तो नीचे की तरफ जितनी रेखा जा रही हैं ये हेल्थ रिलेटेड इश्यूज से ज़्यादा इमोशनल सेटबैक की निशानी होती है, यानी अपनों से धोखा मिलना या फिर दिल को जो है चोट लगना दूसरों के द्वारा, दूसरों के द्वारा धोखा मिल जाना या फिर काम के समय पे काम ना आना, तो ये जो है थोड़ा सा आपके हृदय से रिलेटेड इश्यूज खड़े कर सकता है, थोड़ा आपको ठेस पहुंच सकती है, उसकी निशानी बेसिकली पाई जाती है। यहाँ पर छोटा सा द्वीप बना हुआ है जो तकरीबन सिक्सटीज़ की एज में कोई बीमारी को शो कर रहा है उस, उस टाइम पे। और आते हैं अब यहाँ पर आपके सीधे माइंड लाइन के ऊपर।
तो माइंड लाइन की जहाँ तक चर्चा की जाए तो माइंड लाइन आपका बेसिकली बहुत ज़्यादा ही इंडिपेंडेंट देखने को यहाँ पर मिल रहा है। इस प्रकार से अब आप देख पाएंगे कि लाइफ लाइन से जो है बहुत ज़्यादा ही गैप मेंटेन हो रहा है। मैंने सेकंड हैंड में भी देखा था आपके रिजल्ट तकरीबन दोनों में सेम ही है और उसके लिए बेफिक्र रहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। और ये जितने नतीजे हैं बेसिकली दोनों ही हाथ को लेकर के बनाया जा रहा है, परंतु इस हाथ को बेसिकली कंसिडर किया गया है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि माइंड लाइन जो है लाइफ लाइन से डिस्टेंस बनाते हुए चल रही है, जिसके कारण व्यक्ति में बचपन से ही रहने, खाने, पीने, सोचने, विचारने, हर चीज़ हर चीज़ में जो है स्वतंत्रता मिली होती है, जिसके कारण एक इंडिपेंडेंट अप्रोच लाइफ टाइम के लिए रह जाता है। वहीं थोड़ा जिद्दीपन भी ऐसे लोगों में पाया जाता है, अपने जिद के आगे किसी की सुनते नहीं हैं और जो इसी कारण से जो जीवन में ठानेंगे वो करके ही मानेंगे, ऐसा व्यक्तित्व आपका रहेगा। माइंड लाइन में अच्छी बात ये देखने को मिली कि माइंड लाइन लॉन्ग है, सपोर्टिव माइंड लाइन भी यहाँ पर है और बेसिकली थोड़ी डिक्लाइन है ना है तो थोड़ी आगे चल के काल्पनिकता या इमेजिनेशन स्किल में बढ़ोतरी होगी, परंतु शार्प माइंड है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या फिर चीज़ों को कैच करने की काबिलियत आप में बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि यहाँ पर माइंड लाइन बाय फोर्क हुई है। बाय फोर्क माइंड लाइन सीधे सीधे बताती है कि व्यक्ति अपने लाइफ में चाहे किसी भी टाइप का स्टडी कर ले, सक्सेस मिलना ही है, क्योंकि आपका माइंड उसके कैपेबल है। और थोड़ा जो है माइंड लाइन में भी हल्का सा यहाँ पर द्वीप बनते देखा जा रहा है, तो तकरीबन थर्टी एज के आसपास में थोड़ा जो है ट्रबल रहने वाला रहेगा और उसके निशानी आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगी और यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगी। थर्टीज़ एज मतलब थर्टी फाइव यानी कि थर्टी सेवन से लेकर के फोर्टी के बीच में थोड़ा सा ट्रबल रहने के चांसेस हैं, क्योंकि लाइफ लाइन में भी आप देख पाएंगे कि यहाँ पर राहु लाइंस जो है ज़्यादा है, मंगल के क्षेत्र से भी रेखा आ रही है जो थोड़ा फ्यूचर रिलेटेड इश्यूज खड़े करती है। थोड़ा चिंता रहता है व्यक्ति के जीवन में कि आगे चल के क्या होगा, आज का दिन तो बीत गया, कल कैसे रहेगा। और थोड़ा सा कहीं ना कहीं ये मानसिक तनाव भी देने वाला रहेगा, क्योंकि ये रेखाएं जो हैं आपको काट रही हैं। यहाँ पर माइंड लाइन को एक छोटा सा द्वीप भी बना हुआ है, तो थोड़ा सा जो है उस टाइम पे आपको स्ट्रगल या फिर कुछ ना कुछ किसी ना किसी कारण से मानसिक तनाव रहने का योग है। उपाय के द्वारा ये सही हो सकता है, बिल्कुल ये जो है सही हो जाएगा। आपको उपाय जो मैं बताऊंगा वो नियमित तौर पर करने रहेंगे। अदरवाइज़ इसमें अच्छी बात यही देखने को मिली कि लाइफ लाइन यहाँ पर कोई ज़्यादा रुकी नहीं है या कटी फटी नहीं है। लाइफ लाइन का जो फ्लो है एक बराबर अपना अपना जो है चलता जा रहा है, जिसके कारण वो दिक्कतें आएंगी उससे आप निकल जाएंगे, उबर जाएंगे, कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं रहेगा। एक लाइन और आप देख पाएंगे यहाँ पर जो इस प्रकार से चल रही है, तो ये भी जो है सपोर्टिव लाइन ही है माइंड लाइन का, जो और माइंड को स्ट्रॉन्ग करेगी। बेनिफिट ये मिला कि माइंड लाइन में यहाँ पर जो बायफोर्क हुआ है और इतनी जो सपोर्टिव लाइन चल रही है, तो ये जो एज में जो आपको ये प्रॉब्लम है इसमें आप जो है मेंटली बहुत ज़्यादा ही प्रिपेयर रहेंगे और साथ ही साथ ये जो है आपकी मानसिक बलता जो है बहुत ज़्यादा रहेगी। इसी कारण से जितनी भी दिक्कत, कष्ट, परेशानी आ जाए वो आपको हर तरीके से जो है प्रॉब्लम ज़रूर दे सकती है, परंतु आपके मानसिकता के तौर पर कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी, जिसके कारण डिप्रेशन वगैरह या फिर इस प्रकार के कोई भी इश्यूज़ नहीं आएंगे। परंतु थोड़ा सा money money related, health related issues ज़रूर रह, रहने वाला रहेगा उस, क्योंकि जो सच है उससे वाकिफ़ ज़रूर रहना चाहिए। लाइफ लाइन की चर्चा करें तो लाइफ लाइन का फ्लो जो है कुल मिला के अच्छा है, कोई मुझे ज़्यादा जो है प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रहा है। और बेसिकली शुक्र पर्वत के नीचे तक आया है तो फैमिली से अटैचमेंट ज़्यादा गहरा रखेंगे, फैमिली को फर्स्ट प्रायोरिटी व प्रेफर जो है अपने फैमिली को ज़्यादा करेंगे। और जिसके साथ भी आपका रिलेशन एक बार बन गया, रह गया, तो वो लाइफ टाइम ही रहने वाला रहेगा, आप जल्दी किसी से तोड़ भी जो है नहीं पाएंगे। आते हैं अब यहाँ पर आपके मंगल के क्षेत्र में, तो जो अंदरूनी मंगल है ये थोड़ा सा दबा हुआ है, जिसके कारण शारीरिक बलता, ऊर्जा, उत्साह में थोड़ी जो है कमी पाई जाती है, परंतु बाहरी मंगल बहुत ज़्यादा ही उभरा हुआ है, जिसके कारण एक जो मानसिक बलता होती है, जो एक मेंटल जो आप स्ट्रांग जो है अपने लाइफ में ज़्यादा रहेंगे, जिसके कारण हर परिस्थिति से आप जो है आसानी से गुजर जाने वाले होंगे। ये ज़्यादा आपको अफेक्ट जो है लाइफ में नहीं कर पाएगी। इसी के कारण जो एनिमीज़ भी रहेंगे आपके, वो ज़्यादा आपके आपको जो है तकलीफ़ या दिक्कत परेशानी नहीं दे पाएंगे। और एनिमीज़ के ऊपर आप ही हमेशा जो है शत्रु के ऊपर आप जो है भारी रहने वाले रहेंगे। यहाँ पर शुक्र पर्वत के विषय में चर्चा की जाए तो शुक्र पर्वत उभरा हुआ है, शुभ है, जिसके कारण लग्जरीज यानी सुख सुविधा जो है व्यक्ति के जीवन में अच्छी खासी होती है, कोई ज़्यादा कमी नहीं होती। थोड़ी आड़ी रेखा जरूर है जो थोड़ा सा जो है चिंता व बाधाओं को ही व्यक्त करती है। केतु के क्षेत्र की चर्चा करें अब यहाँ पर, तो केतु के क्षेत्र में हल्का सा एक जो है गोला सा साइन बन रहा है, जो बेसिकली लक लाइन के द्वारा बन रहा है यहाँ पर। तो ये जो है शुभ चिन्ह होता है, ट्रैवलिंग के द्वारा सक्सेस मिलने के चांसेस ब्राइट होते हैं और लाइफ में अचानक से ट्रैवलिंग के योग बहुत बनेंगे आपके। और यहाँ पर जो है लक लाइन भी निकलते कुछ इस प्रकार से गया हुआ है और फिर इंडिपेंडेंट लक लाइन गई हुई है। तो ये बेसिकली हेल्थ को शो कर रहा है कि हेल्थ जो है इम्प्रूवमेंट अच्छा रहेगा। साथ ही साथ बिजनेस लक भी है, जिसके कारण बिजनेस के क्षेत्र में सक्सेस व प्रोग्रेस मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा ही ब्राइट है। चंद्र के क्षेत्र की मैं चर्चा कर चुका हूँ, ये जितनी रेखाएं हैं ये फॉरेन ट्रैवलिंग चांसेस को ही शो करती है। सेटलमेंट के चांसेस भी जो है वहाँ से ब्राइट देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि एक शाखा निकल के इस प्रकार से बाहर की ओर चल गया है। जो ये अंदर की ओर गया है ये फैमिली अटैचमेंट को शो करता है और बाहर की ओर जाने वाली कहीं ना कहीं आपके जीवन को विदेशी भूमि में जो है व्यतीत होने के चांसेस को शो करता है। और जैसे कि चंद्र के क्षेत्र से रेखा भी निकल रही है, तो ये विदेशी भूमि से आपको अत्यंत जो है लाभ मिलने का योग लिखा हुआ है और रहेगा। यहाँ से एक रेखा जो है इस प्रकार से निकल के सूर्य पर्वत पर इस प्रकार से पहुंच रही है, सूर्य और शनि पर्वत के बीच में। बेसिकली ये रेखा जो है ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है तब भी ये जो है रेखा शुभ मानी जाती है। व्यक्ति को फेम पॉपुलैरिटी मिलने का योग अच्छा बनता है। साथ ही साथ सरकार के तरफ से सहयोग या फिर कुछ ना कुछ लाभ मिलने का योग बनता है। तो ये जो है चांसेस ब्राइट है, इज्जत सम्मान में कोई कमी नहीं रहेगी, अच्छा खासा आपका रेपो रहेगा और ये है कि लोग आपकी बात मानने वाले रहेंगे। बस यही है कि कहीं ना कहीं लोग जो है कहीं ना कहीं आपका थोड़ा बहुत फ़ायदा उठा लेंगे या, या फिर यूज़ कर जाएंगे, तो इसके कारण थोड़े इमोशनल सेटबैक की निशानी है। बाकी कोई बिग इशू जो है मुझे देखने को नहीं मिला। मनी रिलेटेड चर्चा किया जाए तो मनी जो है अच्छा है, उसकी आप टेंशन ना लें। बस यही है कि हाथ जो है जहाँ तक मैंने पूरा पाम देखा तो वो कहीं ना कहीं ये है कि खर्चीला हाथ है। धन तो अच्छा खासा आएगा परंतु रुकेगा नहीं, बचेगा नहीं, टिकेगा नहीं। रीज़न यही है कि खर्चीला व्यक्तित्व है या फिर लग्जरीज को ज़्यादा प्रेफर करते हैं लाइफ में, या फिर ये कह सकते हैं कि अपने फैमिली पे जो है ज़्यादा जो है एक वर्ड होता है निछावर करना, वो करते हैं। तो ये, ये कहीं ना कहीं ये सब रीज़न यही व्यक्त करती है कि खर्चे जो है ज़्यादा रहेंगे, अधिक आय अधिक खर्च ऐसा रहेगा आपके साथ। बाकी इनकम में कोई कमी नहीं है, धन वगैरह जो है अच्छी मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में आपके पास हमेशा रहेगा। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी इस हाथ के विषय में। इनसे यही अनुरोध है कि कोई प्रश्न और छोड़।